हेलो फ्रेंड्स, मैं swapnilrege स्वागत करता हूं आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल we are ISO में। और IATF 16949 2016 की सीरीज में आज हम बात करेंगे iatf audit preparation की। IATF 16949 का जो ऑडिट है, यदि आप उसको प्रिपेयर, उसकी प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो आपको किन पॉइंट्स को ध्यान में रखना होगा, उसके आज हम बात करेंगे। और इस video में हम जिस, जिन चीज़ों को डील करेंगे उसमें सबसे पहली है हु इज एलिजिबल, मतलब कौन ऑर्गेनाइजेशन है जो एलिजिबल होगी iatf audit के लिए। दूसरा, ड्यूरिंग द audit कौन कौन से डिपार्टमेंट्स होंगे जिनका ऑडिट किया जाएगा, और साथ ही साथ वो कौन से डिपार्टमेंट है जिनका ऑडिट नहीं होगा, इसको भी हम देखेंगे। तीसरा पॉइंट जो हम डिस्कस करेंगे वो है व्हाट डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड, मतलब ऑडिट करवाते समय आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड होंगे जो during the audit certification body का ऑडिटर आपका चेक करेगा, वेरीफाई करेगा, उन्हें देखेगा। इसके बाद किस तरह की ट्रेनिंग की जरूरत है, which type of training required या नीडेड, क्योंकि देखिए iatf जो है वो पूरा ट्रेनिंग पे बेस्ड है, ट्रेनिंग को बहुत फोकस करता है, ट्रेनिंग पे काफ़ी जोर दिया जाता है iatf में। तो कुछ बेसिक ट्रेनिंग्स है जो कि आपको देना होती है, वो कौन-कौन सी ट्रेनिंग्स है उसकी हम बात करेंगे। आप जानते हैं ट्रेनिंग हम लोग भी देते हैं, आप अगर ट्रेनिंग लेना चाहें तो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। इसके अलावा किससे ट्रेनिंग की जरूरत है, क्या सभी को जरूरत है या किसी खास लोगों को, किसी खास डेजिग्नेशन पे बैठे हुए लोगों को जरूरत है, उस पॉइंट को भी हम डिस्कस करेंगे, उसे भी समझेंगे। इसके बाद ऑडिट में कितनी स्टेज होती है, है ना, कितनी स्टेज का आपका ऑडिट होता है उस चीज को देखेंगे। और टाइप्स ऑफ ऑडिट, मतलब कितनी तरह का ऑडिट होता है। यहाँ पर हम second party audit, first party audit, third party audit की बात नहीं कर रहे, इंटरनल ऑडिट या, अ, certification का audit, customer audit, supplier audit, ये बात नहीं कर रहे। हम बात कर रहे हैं जब आप iatf का ऑडिट करवाते हैं तो आपका जो सर्टिफिकेट है <clears throat> वो 3 साल के लिए वैलिड होता है, तो उस बीच भी लेकिन आपका ऑडिट होता है। तो ऐसे कितने टाइप के ऑडिट हैं जो आपको करवाने होते हैं iatf के, उनकी हम बात करेंगे। तो ये वो पॉइंट्स है, ये वो टॉपिक्स है जिनको हम इस video में डील करेंगे, समझेंगे। तो चलिए video को शुरू करते हैं। अब देखिए, इसमें पहली चीज हु इज एलिजिबल या हु इज एप्लीकेबल, कौन है जो iatf के लिए जा सकता है, कौन सी ऑर्गेनाइजेशन है जो iatf के लिए जा सकती है। तो देखिए, इसमें सबसे इंपॉर्टेंट जो चीज़ है वो ये है कि या तो आप ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री हो, आप खुद OEM हो, ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरर हो, या फिर आप ऑटोमोबाइल को सप्लाई करते हो, या आप सप्लायर हो। ये दो केस हैं जिसमें कि आप iatf के लिए एलिजिबल होते हैं, आप iatf certificate के लिए अप्लाई कर सकते हैं।
सप्लायर चाहे आप टीयर वन के हो या टीयर टू के हो, आप एलिजिबल होते हैं इन केस यदि आप ऑटोमोबाइल को सप्लाई कर रहे हैं। ठीक, आप खुद से इसको अप्रोच कर सकते हैं, आप खुद से जा सकते हैं। आप चाहते हैं कि नए कस्टमर आपको मिले तो आप इसके लिए अप्रोच कर सकते हैं, या आपको आपका कस्टमर ये कहता है कि आप IATF के लिए जाए, तब आप IATF के लिए अप्लाई करते हैं और एप्लीकेबल आप होते हैं। बट पहली शर्त और इंपॉर्टेंट शर्त यह है कि आपका ऑटोमोबाइल से रिलेशन होना चाहिए। चाहे आपकी ऑर्गेनाइजेशन कुछ भी करती हो, चाहे आप ग्लास बनाते हो, चाहे आप फोम बनाते हो, ठीक है, चाहे आप जो भी काम कर रहे हो, लेकिन यदि आपका सप्लाई जो है वह ऑटोमोबाइल के लिए है, आप ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री को सप्लाई करते हैं, तो आप IATF के लिए जा सकते हैं। आप ग्लास बनाते हैं लेकिन आप फूड इंडस्ट्री को देते हैं तो आप IATF के लिए नहीं जा सकते। तब आप FSMS के लिए जाइए, फूड सेफ्टी मैनेजमेंट सिस्टम के लिए जाइए, ISO 22000 के लिए जाइए। लेकिन यदि आप ग्लास बना रहे हैं और सप्लाई कर रहे हैं ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री को, आप जा सकते हैं। आप फोम बनाते हैं, गद्दे बनाते हैं, और यदि आप सप्लाई कर रहे हैं गाड़ी वालों को, जिसमें कि वो अपनी ऑटोमोबाइल में गद्दों का यूज कर रहे हैं, सीट बना रहे हैं, तो आप अप्लाई कर सकते हैं IATF के लिए। ठीक है, तो इस केस में आप तब एलिजिबल होते हैं जब ये चीजें आप फॉलो करते हैं, आप इस काम को कर रहे हैं। तो पहली चीज तो ये हुई। दूसरी चीज ये है कि जब आपकी ऑर्गेनाइजेशन में IATF का ऑडिट होगा, जब certification बॉडी आपकी ऑर्गेनाइजेशन में आकर IATF का ऑडिट करेगी, तो कौन-कौन से वो डिपार्टमेंट होंगे जिनका कि वो ऑडिट करने वाले हैं। विच डिपार्टमेंट ऑडिटेड, इस चीज को समझिए, विच डिपार्टमेंट ऑडिटेड, और साथ ही साथ कौन से डिपार्टमेंट है जिनका ऑडिट नहीं होता ड्यूरिंग IATF, ठीक, या मैनेजमेंट सिस्टम ऑडिट जब होते हैं तो कौन सा डिपार्टमेंट है जिसका ऑडिट नहीं होता। तो पहले देखें किनका ऑडिट होगा। तो सबसे पहला जो डिपार्टमेंट होगा वो होगा टॉप मैनेजमेंट। टॉप मैनेजमेंट का मतलब ये है कि जो भी ऑर्गेनाइजेशन में टॉप पर बैठे हुए लोग हैं, ठीक, जिनके पास अथॉरिटी है, जो डिसीजन लेते हैं, जो डिसीजन मेकिंग में इन्वॉल्व होते हैं, वो डिपार्टमेंट में जो लोग शामिल होंगे उस डिपार्टमेंट का ऑडिट होगा। याद रखिए, लोगों का ऑडिट नहीं होता, डिपार्टमेंट का ऑडिट होता है, प्रोसेस का ऑडिट होता है, सिस्टम का ऑडिट होता है, ठीक, किसी भी पर्सन का ऑडिट नहीं होगा। <clears throat> तो टॉप मैनेजमेंट पहला। दूसरा आता है इसमें एचआर एंड ट्रेनिंग, ठीक है। अब या तो ये ट्रेनिंग जो एक प्रोसेस है, ये खुद एचआर वाला कंडक्ट करवाता हो तो एचआर और ट्रेनिंग आप कह सकते हो, या कोई और किसी डिपार्टमेंट का आपने हाथ में दिया हुआ है तो वो करवाए, लेकिन ट्रेनिंग का भी ऑडिट होता है। Generally most of the cases HR इस चीज को मेंटेन करता है, हैंडल करता है, इसलिए हम एचआर एंड ट्रेनिंग लिख रहे हैं। एचआर का इसमें ऑडिट होगा, एचआर डिपार्टमेंट का, एचआर की प्रोसेस का ऑडिट होगा। दूसरा हो गया।
इसके बाद तीसरा वो है जो कस्टमर के साथ कम्युनिकेट कर रहा है, मतलब यहां आप कह सकते हैं मार्केटिंग, मार्केटिंग डिपार्टमेंट का आपका ऑडिट होगा। ठीक, मार्केटिंग का ऑडिट होगा, मार्केटिंग वाले का ऑडिट यहां पर किया जाएगा क्योंकि कस्टमर के साथ वो कम्युनिकेट करता है। इसके बाद आप ये कह सकते हैं कि परचेस वाले का ऑडिट होगा। ठीक, परचेस डिपार्टमेंट जो परचेस कर रहा है उसका ऑडिट होगा। इसके बाद स्टोर का ऑडिट होगा जहां पर कि माल परचेस करने के बाद रखा जा रहा है। इसके बाद अगर आप अगला देखें तो आ जाते हैं आप डिजाइन पे। अगर आपके यहाँ पर डिजाइन एंड डेवलपमेंट है तो डिजाइन एंड डेवलपमेंट का ऑडिट होगा। ठीक, इसका ऑडिट किया जाएगा डिजाइन एंड डेवलपमेंट का। नेक्स्ट किसका ऑडिट किया जाएगा? प्रोडक्शन डिपार्टमेंट का। प्रोडक्शन डिपार्टमेंट यहां पर आ गया। प्रोडक्शन डिपार्टमेंट प्रोडक्ट बनाएगा, क्वालिटी का यहां पे रोल आएगा तो क्वालिटी का ऑडिट होगा, क्वालिटी डिपार्टमेंट का ऑडिट होगा। ठीक है, इसके बाद किसका ऑडिट होगा? डिस्पैच का ऑडिट होगा, डिस्पैच डिपार्टमेंट का ऑडिट होगा। ठीक है, और एक और यहां पर जो इन्वॉल्व है, जो सभी कहीं ना कहीं प्रोडक्शन वगैरह से रिलेटेड जगहों पर काम करता है, वो डिपार्टमेंट है आपका मेंटेनेंस, तो मेंटेनेंस का ऑडिट होगा। तो ये कुछ डिपार्टमेंट है जिनका कि ड्यूरिंग द ऑडिट इनको ऑडिट किया जाएगा। ठीक है, इन डिपार्टमेंट्स का ऑडिट होता है। इन डिपार्टमेंट डिपार्टमेंट्स को अपने डॉक्यूमेंट्स, अपने रिकॉर्ड लेके बैठना होता है फॉर द audit. IATF के ऑडिट के लिए ये लोग बैठते हैं। ठीक है, यहाँ पे इनका एक रिप्रेजेंटेटिव होगा जो इन डिपार्टमेंट को रिप्रेजेंट करेगा और उसके सहयोग के लिए, उसकी हेल्प के लिए वो अपने साथ में किसी को रखना चाहे या किसी को सिखाना चाहता है अपने जूनियर को, तो उसको साथ में बिठाए ताकि वो भी देखे, वो भी सीखे। बहुत अच्छी अप्रोच है, ये काम कर सकते हैं। तो ये डिपार्टमेंट्स हैं जो कि ऑडिट में इन्वॉल्व होते हैं, इनका ऑडिट होता है। अगली बात, किसका ऑडिट नहीं होता? इन सबका अगर ऑडिट होता है तो वो कौन है, कौन सा डिपार्टमेंट है जिसका कि ऑडिट नहीं होता फॉर IATF, IATF certificate में? तो याद रखिए, कभी भी अकाउंट का ऑडिट नहीं होता, क्योंकि ये अकाउंट डिपार्टमेंट का ऑडिट करने की इन्हें अथॉरिटी नहीं होती। अकाउंट का ऑडिट कभी नहीं होता, आपके पैसों से इन्हें कोई लेना देना नहीं है। ठीक है, ये लीगल मैटर है, वो अलग चलेगा, वो आपका इनकम टैक्स वाले करते होंगे और सीए वगैरह के थ्रू आप करवा लीजिए, वो अलग चीज है। IATF में अकाउंट डिपार्टमेंट का ऑडिट नहीं होता, ये हमेशा याद रखिए, इसका ऑडिट नहीं होगा। तो यहां तक बात हुई। अब बात होगी कि जब डिपार्टमेंट का ऑडिट होगा तो कौन-कौन से डॉक्यूमेंट होंगे जिनका ऑडिट होगा, या कौन-कौन से डॉक्यूमेंट देखे जाएंगे, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड है। ठीक है, तो यहां पे कौन से डॉक्यूमेंट्स है जो रिक्वायर्ड है, है ना, डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड फॉर ऑडिट। ठीक है, अब जरा हम इनकी बात कर लेते हैं, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स है जिनको, जिनकी रिक्वायरमेंट पड़ेगी।
यहाँ पे एक चीज याद रखिए कि जब आप IATF का ऑडिट कराने जा रहे हैं तो आपको पूरा सिस्टम जो है वो IATF स्टैंडर्ड के हिसाब से तैयार करना होगा। मतलब IATF 16949 2016 जो स्टैंडर्ड है उसको पढ़ते हुए आपको अपने ऑर्गेनाइजेशन में तैयारी करना होगी। उसमें जो जो क्लॉजेस दिए गए हैं उन क्लॉजेस को पढ़ते हुए वहां पर क्या-क्या चीजें आपसे मांगी गई है उनको आपको समझना होगा। और इसमें समझते समय सबसे महत्वपूर्ण जो चीज है वो आपको ये समझना है कि जहां पर भी शेल शब्द यूज हो रहा है, शेल वर्ड यूज हो रहा है, वो शेल क्लॉज जहां पर आपको नजर आ रहे हैं उनमें जो भी रिक्वायरमेंट कही गई है, उनमें जिन चीजों को मांगा गया है वो आपको तैयार करना है। समझ लीजिए, मतलब जो जो चीजें आपसे शेल क्लॉज के अंतर्गत मांगी गई हैं वो सब आपको रेडी करना है, वो सब तो आपको बनाना ही बनाना है। इतना आप जरूर याद रखिए जब भी आप ISO के डॉक्यूमेंट्स तैयार, IATF के डॉक्यूमेंट्स तैयार करने की बात करते हैं तो ये आपको मैंडेटरी तौर पे बनाने हैं। ये वो डॉक्यूमेंट होंगे जिनका कि ऑडिट किया ही जाएगा और जब ये नहीं मिलेंगे तो वो नॉन कन्फर्मिटी में काउंट होगा। बेसिकली आपको कौन-कौन सी ची-, चीजों को डॉक्यूमेंट्स तैयार करने, किन-किन चीजों के, तो जो कोई भी रिक्वायरमेंट ISO 9001 2015 में मांगी गई है वो सारे डॉक्यूमेंट आप तैयार करेंगे। ठीक, इसके बाद आपकी ऑर्गेनाइजेशन के कुछ स्पेसिफिक डॉक्यूमेंट होंगे, आपको उनको रेडी करना है। आपके ऑर्गेनाइजेशन के कुछ डॉक्यूमेंट्स होंगे, आप अपनी एक प्रोसीजर बनाते हैं और उस प्रोसीजर के हिसाब से आपको पता चलता है कि ये ये डॉक्यूमेंट हमें बनाने हैं, ये ये डॉक्यूमेंट हमें चाहिए, तो वो डॉक्यूमेंट आपके आ जाएंगे। तीसरा, कस्टमर स्पेसिफिक रिक्वायरमेंट, उससे रिलेटेड जो भी डॉक्यूमेंट्स हैं वो आपको बनाने होंगे, वो आपको तैयार करने होंगे, वो आपको रेडी करना होंगे। और चौथा है जो भी लीगल रिक्वायरमेंट है उनसे रिलेटेड जो भी डॉक्यूमेंट्स हैं वो आपको बनाने हैं। ठीक, जो भी लीगल रिक्वायरमेंट है, चाहे जहां आप बैठे हुए हैं, मतलब जिस कंट्री में आप हैं उस कंट्री में किसी प्रोडक्ट को लेकर कोई लीगल रिक्वायरमेंट है तो उससे रिलेटेड डॉक्यूमेंट बनाना है। जिस कस्टमर के लिए आप काम कर रहे हैं, भले वो विदेश में बैठा हुआ है, किसी दूसरे देश में बैठा हुआ है, उस कंट्री के लिए जो कुछ भी लीगल रिक्वायरमेंट है उस पर्टिकुलर प्रोडक्ट को लेकर, तो उसको आपको फॉलो करना है, उससे रिलेटेड डॉक्यूमेंट आपको रेडी रखना है। और जिस कंट्री में आपका वो माल बाद में यूज होने वाला है, सप्लाई होने वाला है, असेंबल होके जिस कंट्री में वो गाड़ी यूज होने वाली है, उस कंट्री के अगर कोई लीगल रिक्वायरमेंट है तो वहां की क्या डॉक्यूमेंट्स है वो सब भी आपको मेंटेन करना होंगे। मतलब तीनों कंट्रीज, जहां पे आप बैठे हो, जहां पर योरसेल्फ आप खुद हैं, ठीक, जहां पर आपका कस्टमर है वो दूसरी कंट्री, और तीसरा जिस कंट्री में वो, अ, जो आट-, ऑटोमोबाइल इंस्ट्रू जो का पार्ट है या इंस्ट्रूमेंट है, जो जो गाड़ी है आपकी, जो जहाँ पे यूज होने वाली है उस कंट्री की कोई अगर लीगल रिक्वायरमेंट है तो वो सब आपको ध्यान रखना है और वो डॉक्यूमेंट आपको प्रिपेयर करना है। ड्यूरिंग द audit आपको ये डॉक्यूमेंट दिखाने होंगे, ये डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड होंगे। इन चीज़ों से रिलेटेड जितने भी डॉक्यूमेंट्स है वो आपको बनाने होंगे और ये सब आपको मिल जाएगा जब आप IATF का स्टैंडर्ड पढ़ते हैं। IATF का स्टैंडर्ड बहुत बड़ा है, उसको लेके पूरी सीरीज हमने बनाई है, आप उसको जब पढ़ेंगे तो आपको पता चल जाएगा, ठीक है। तो वो आपको सारे डॉक्यूमेंट बनाने हैं। इसके अलावा आप हमसे भी कांटेक्ट कर सकते हैं, आप सब जानते हैं हम कंसल्टेंट हैं, आपको बेस्ट ऑडिट के लिए प्रिपरेशन करवाने की गारंटी हम देते हैं। आपको बढ़िया तरीके से ऑडिट के लिए तैयार करके आपको ऑडिट करवाने की गारंटी हमारी रहती है, वो हम करवा सकते हैं। अगर आप चाहें तो हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। खैर, लेकिन यदि आप नहीं करते कांटेक्ट तो आप इसके थ्रू भी जा सकते हैं। तो ये हुई बात डॉक्यूमेंट्स की, क्योंकि हम बहुत ज़्यादा डॉक्यूमेंट्स है, एक एक डॉक्यूमेंट्स को यहाँ पे एक्सप्लेन नहीं कर सकते। पूरी सीरीज है, आप पूरी सीरीज देख सकते हैं। IATF को लेकर पूरी सीरीज क्लॉज नंबर 4 से लेकर क्लॉज नंबर 10 तक अवेलेबल है। वैसे अगर आप समझें तो आपको जितनी प्रोसीजर्स है वो सारी बनानी है, ठीक है। जितनी भी प्रोसीजर्स कही हैं 21 से 23 मैंडेटरी प्रोसीजर्स है। इसके अलावा जितने आपके डिपार्टमेंट्स हैं उन सब की भी आपको एक प्रोसीजर बनाना होती है, है ना। डिपार्टमेंट्स प्रोसीजर, कि आपका वो डिपार्टमेंट कैसे काम कर रहा है, वो सारी प्रोसीजर जब आप बनाते हैं तो वहां पे आपको पता चल जाता है कि कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको बनाने होंगे, कौन-कौन से रिकॉर्ड्स आपको मेंटेन करने होंगे, ठीक है। तो वो सारे फिर आपको मेंटेन करना है, बनाने हैं। वर्क इंस्ट्रक्शंस आपको बनानी होती है, ठीक है। ये कुछ बेसिक चीजें हैं जो आपको उस समय तैयार करनी होंगी। जितनी भी प्रोसेस आप फॉलो करते हैं, जितना भी काम आप करते हैं, अगर आप एसपीसी कर रहे हैं तो एसपीसी की प्रोसीजर होना चाहिए, आपको एसपीसी करना ही है, कर नहीं रहे आपको एसपीसी करना है। एमएसए आप कर रहे हैं, एमएसए की क्या प्रोसीजर है, तो ये सारी प्रोसीजर्स उसमें आती हैं। जितना काम आप कर रहे हैं सबकी प्रोसीजर आएगी, ठीक है। एचआर रिक्रूटमेंट कर रहा है, क्या प्रोसीजर है, सब प्रोसीजर्स आती हैं। हर डिपार्टमेंट जो जैसे काम कर रहा है उसकी प्रोसीजर आती है, ठीक है। तो ये सब आपको बनाना है, ये मैंडेटरी है, ठीक। इसके बाद आपको देखना है कि कौन-कौन सी ट्रेनिंग आपको यहां पर लेने की जरूरत है। मतलब यहां पे ट्रेनिंग का बड़ा इंपॉर्टेंस है, IATF में ट्रेनिंग बड़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक। तो आपको चौथी जो चीज है विच ट्रेनिंग रिक्वायर्ड है ना, या नीडेड, ठीक है। कौन कौन सी ट्रेनिंग्स है जो कि कंपलसरी है या नीडेड है। तो सबसे पहली चीज है कि अवेयरनेस की ट्रेनिंग होना बहुत जरूरी है। अवेयरनेस, ठीक। IATF है क्या, इसको लेके अवेयरनेस की ट्रेनिंग आप लोगों को चाहिए, आपके ऑर्गेनाइजेशन में इसकी जरूरत पड़ेगी iatf awareness के लिए। इसके बाद इंटरनल ऑडिट की ट्रेनिंग आपको लेना होती है, ठीक। इंटरनल ऑडिटर, यहाँ पर आपको इंटरनल ऑडिटर बनाने हैं अपनी ऑर्गेनाइजेशन में, उसके लिए आपको ट्रेनिंग देना होती है। ये इंटरनल ऑडिटर जो है वो सिस्टम के ऑडिटर हो सकते हैं, ठीक है, मतलब IATF के इंटरनल ऑडिटर हो गए, ठीक। इसके बाद क्योंकि यहाँ पर प्रोसेस ऑडिट करना होता है तो प्रोसेस ऑडिटर भी आपको चाहिए, ठीक है, उनकी ट्रेनिंग आप करवाएँ। इसके अलावा प्रोडक्ट ऑडिटर आपको चाहिए होते हैं तो प्रोडक्ट ऑडिट की ट्रेनिंग करवाएँ, ठीक है। ये सब इंटरनल ऑडिटर की ट्रेनिंग होती है जिसमें सिस्टम को लेकर IATF की इंटरनल ऑडिटर की ट्रेनिंग हो सकती है, प्रोसेस ऑडिट की हो सकती है, प्रोडक्ट ऑडिट की हो सकती है। इसके बाद कोर टूल्स की ट्रेनिंग भी लेना यहाँ पर जरूरी होता है। कोर टूल्स की ट्रेनिंग, जो फाइव कोर टूल्स हैं, ठीक है, जो फाइव कोर टूल्स हैं आपके APQP, PPAP, ठीक, FMEA, FMEA, SPC और MSA, इनकी ट्रेनिंग लेना मैंडेटरी है अगर आप IATF के लिए जा रहे हैं। आपके डिपार्टमेंट, आपके ऑर्गेनाइजेशन में कुछ लोगों को ये ट्रेनिंग आपको दिलाना होती है। वो कौन लोग होंगे इसकी बात हम अभी अगला जब इस टॉपिक को डिस्कस करेंगे, नेक्स्ट जो आएगा उसमें हम उसकी डिस्कस करेंगे। <clears throat> लेकिन ये ट्रेनिंग से जो आपको अपनी ऑर्गेनाइजेशन में फॉर audit preparation करना होती है, ठीक है, ऑडिटर आएगा तो वो पूछेगा आपसे, लिस्ट ऑफ इंटरनल ऑडिटर वो आपसे मांगेगा, तो आपको ये चीजें करवाना होती हैं, ठीक। ये सारी ट्रेनिंग्स भी हम लोग प्रोवाइड कराते हैं। मैं पर्सनली ट्रेनिंग देता हूं, आप लोग जानते हैं, कई लोगों ने ली है, जो चाहते हैं ऑनलाइन भी देते हैं, आपके ऑर्गेनाइजेशन में आकर भी आपके लोगों को ट्रेनिंग हम दे सकते हैं, उसके लिए भी आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। तो ये वो ट्रेनिंग है जो आपको लेने की जरूरत होती है फॉर iatf audit preparation. अगली चीज है कि कौन-कौन लोग ट्रेनिंग लेंगे, वो कौन-कौन से लोग हैं जिनको कि आपको IATF के लिए ट्रेनिंग दिलाना होती है, ठीक। Who need training, who needs training, ठीक है। देखिए हमने यहां पर बात करी थी अवेयरनेस की, तो यहां पे एक चीज समझिए, अवेयरनेस वो चीज है जो सभी में होनी चाहिए। तो iatf awareness की जब ट्रेनिंग की बात होती है तो इसमें सभी लोग इन्वॉल्व है, ऑल एम्प्लॉइज। आप ये नहीं कर सकते कि हमने किसी को ट्रेनिंग दी किसी को नहीं दी, यहाँ पे ऐसा नहीं होता। अवेयरनेस की ट्रेनिंग आपके ऑर्गेनाइजेशन में आने वाले हर व्यक्ति को होनी चाहिए। iatf awareness, उसको पता होना चाहिए IATF क्या है, कैसे काम करता है, क्यों हम IATF के लिए जा रहे हैं, ठीक है। ये इसमें बेसिक ट्रेनिंग iatf awareness को लेकर होती है। इंटरनल ऑडिट की जब आप ट्रेनिंग करवाते हैं, जो हम कर देते हैं आपको, अगर आप चाहें तो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं, हम आपके लोगों को इंटरनल ऑडिट की ट्रेनिंग देंगे। तो यहां पर इंटरनल ऑडिट की ट्रेनिंग आपको उन लोगों को देने की जरूरत है जो कि डायरेक्ट इस सिस्टम से इन्वॉल्व है, ठीक। और बेस्ट प्रैक्टिस इसकी ये है कि जो भी आपकी कोर टीम है, ठीक है, या जो आपकी क्रॉस फंक्शनल टीम है, ठीक, सीएफटी जिसको हम कहते हैं क्रॉस फंक्शनल टीम है, उस टीम के लोगों को, क्रॉस फंक्शनल टीम के लोगों को आप इस चीज की ट्रेनिंग दें, इंटरनल ऑडिट की ट्रेनिंग दें, ठीक। इसमें कौन-कौन आ सकता है? इसमें आपके जितने डिपार्टमेंट अभी हमने बात करी थी, अभी हमने जिस डिपार्टमेंट की बात करी थी जिनका ऑडिट होगा, उस डिपार्टमेंट से रिलेटेड हर मेन पर्सन को आप इस चीज की ट्रेनिंग दे सकते हैं, है ना। जो डिपार्टमेंट आपके ऑडिट किए जाएंगे, है ना, उनसे रिलेटेड लोगों को आप ट्रेनिंग दे सकते हैं। पर्सन फ्रॉम, है ना, person from this, this departments, ठीक है। मतलब आप सब, आप परचेस वाले को ट्रेनिंग दे सकते हैं, ठीक। एक परचेस का पर्सन लिया आपने, उसको ट्रेनिंग दीजिए। एक स्टोर का पर्सन लिया, उसे ट्रेनिंग दीजिए। क्वालिटी वाले जितने हो सकते हैं आप उनको बेस्ट लोगों को उसमें इन्वॉल्व करें, उनको ट्रेनिंग दें। प्रोडक्शन वाले को आप ट्रेनिंग दें, ठीक। आप मार्केटिंग वाले को ट्रेनिंग दें, ओके। तो ये जितने एचआर को आप ट्रेनिंग दें, ठीक। ये जो लोग हैं ये एक तरह से क्रॉस फंक्शनल टीम बनाएंगे और इन लोगों को आप अपनी ऑर्गेनाइजेशन में इस चीज की ट्रेनिंग दें। किस चीज की? इंटरनल ऑडिट की। हम इस चीज की ट्रेनिंग देते हैं, यदि आप चाहें तो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। इसके अलावा प्रोसेस ऑडिट और प्रोडक्ट ऑडिट की जहां तक बात है तो इसमें आप जिसको चाहें उसको आप ट्रेनिंग दे सकते हैं। खासकर जिनको आपको ट्रेनिंग देना चाहिए वो है आपका सप्लायर क्वालिटी ऑडिट करने वाले लोग, ठीक, और आपके इंटरनल क्वालिटी ऑडिटर एसक्यूए और आईक्यूए, ठीक। जो आपके यहां से जाकर सप्लायर का ऑडिट करने वाला है आप उसे प्रोसेस ऑडिट और प्रोडक्ट ऑडिट की ट्रेनिंग दें, उसको इसकी ट्रेनिंग आपको देना चाहिए, क्योंकि जब ये आपके, जब ये आपके उन लोगों के पास जाएगा, आपके सप्लायर के पास जाएगा, तो उसको प्रोसेस का आइडिया होना चाहिए, उसको प्रोडक्ट के बारे में पता होना चाहिए, उसको पता होना चाहिए कि जब मैं प्रोसेस को ऑडिट करूंगा तो मुझे क्या देखना है, किस तरह से देखना है, प्रोडक्ट का ऑडिट करूंगा तो क्या मेरी अप्रोच होना चाहिए। ये सारी चीज़ों के लिए इसे भी आप ये ट्रेनिंग दें और आईक्यूए वाले को भी ये ट्रेनिंग दें, प्रोसेस ऑडिट प्रोडक्ट ऑडिट की। तो इंटरनल ऑडिट में ये आपको चीज़ें ध्यान रखना है, इनकी आप, इन लोगों को आप इसकी ट्रेनिंग देते हैं। इसके बाद हमने बात करी थी कोर टूल्स की। देखिए फाइव कोर टूल्स की भी हमने बात करी, ये बड़ा मैंडेटरी है। फाइव कोर टूल्स में भी याद रखिए आप, ये जो दो लोग हैं, ठीक, जिनकी हमने बात करी, सप्लायर क्वालिटी ऑडिट करने वाला पर्सन और इंटरनल क्वालिटी ऑडिट करने वाला पर्सन, ठीक है, इन दोनों को आपको इसकी ट्रेनिंग देना चाहिए।
सप्लायर क्वालिटी ऑडिटर और इंटरनल क्वालिटी ऑडिटर या आपके यहाँ का जो खुद का अंदर का आपके यहाँ पे काम करता है। इसका कारण ये है कि इनको पता होना चाहिए कि पीपेप क्या है, ठीक, इसको भी पता होना चाहिए पीपेप क्या है, एसपीसी कैसे करते हैं, एसपीसी में क्या चीज़ें देखी जाती है, एमएसए कैसे करते हैं, क्या चीज़ें उसमें देखी जाती हैं, ये सारी चीज़ें इनको पता होना चाहिए, ठीक। एपीक्यूपी का इनको नॉलेज होना चाहिए, है ना, एपीक्यूपी पता हो इन्हें, एफएमईए पता हो, ठीक है। तो ये वो लोग हैं जिनको कि आपको कोर टूल्स की ट्रेनिंग देना है। याद रखिए <clears throat> ये ट्रेनिंग आप उन लोगों को भी दे सकते हैं जो आपके क्रॉस फंक्शनल टीम में शामिल होते हैं, ठीक। थोड़ा आपको इसमें थोड़ा सा दिमाग लगाने की जरूरत है कि किसको इनमें लिया जाए, क्योंकि जब आप एफएमईए करते हैं तो उसमें आपके वो वो लोग इन्वॉल्व होते हैं जो कहीं ना कहीं प्रोसेस से जुड़े हुए हैं। हो सकता है उसमें मार्केटिंग वाला आ जाए जब आप डीएफएमईए कर रहे हैं, ठीक, तो आपको उसको भी इसकी ट्रेनिंग देना चाहिए एफएमईए की, ठीक है। तो ये आपको थोड़ा सा इसमें थोड़ा सा दिमाग लगाने की जरूरत है कि कौन-कौन से लोग आपकी क्रॉस फंक्शनल टीम में शामिल है, उन्हें आप फाइव कोर टूल्स की ट्रेनिंग दे सकते हैं। तो ये वो लोग हैं जिन्हें आपको ट्रेनिंग की देना चाहिए, जिनको ट्रेनिंग की जरूरत है। हम ये सभी ट्रेनिंग देते हैं, आप यदि चाहें हमसे ट्रेनिंग ले सकते हैं, हम आपको बढ़िया ट्रेनिंग देंगे, बहुत बढ़िया ट्रेनिंग देते हैं, सच कह रहे हैं हम। आपने हमारे वीडियोस देखे हैं और इससे बढ़िया ट्रेनिंग होती है, क्योंकि ट्रेनिंग टू साइडेड होती है, वीडियोस जो है वन साइडेड होते हैं। वीडियो में सिर्फ हम बोल रहे होते हैं, आपके क्या क्वेश्चन निकल के आ रहे हैं वो आप हमसे नहीं पूछ पाते, लेकिन ट्रेनिंग में ये बेनिफिट होता है कि आप हमसे पूछ पाते हैं कि क्या आपके दिमाग में सवाल है, ठीक है। अगला है कि कितनी स्टेप्स होती हैं, कितनी स्टेज होती हैं ड्यूरिंग द audit या for audit, how many stages या स्टेप्स, ठीक है। ऑडिट में IATF का ऑडिट जब आप कराते हैं कितनी स्टेजेस होती हैं, कितनी उसमें स्टेप्स होती हैं। देखिए दो स्टेज होंगी, पहला होगा स्टेज वन का ऑडिट, स्टेज वन ऑडिट। इसमें ऑडिटर आते हैं certification बॉडी के, जो certification बॉडी है सीबी है, उसके ऑडिटर आते हैं और वो एक इसमें मेन जो है उनका लीड ऑडिटर आता है, ठीक है। जरूरी नहीं कि पूरी टीम आए, सिर्फ लीड ऑडिटर आ सकते हैं, एल ए मतलब लीड ऑडिटर। ये लीड ऑडिटर आते हैं और ये बेसिकली थोड़ा ऊपर ऊपर से देख के चीज़ों को चले जाते हैं, बहुत ज़्यादा डीपली नहीं देखते। जनरली जिन चीज़ों को ये देखते हैं वो होता है आपका मैनुअल, ठीक है, आपका मैनुअल ये जनरली देखते हैं, आपके ऑब्जेक्टिव्स को थोड़ा सा देख लेते हैं, ठीक, आपका इंटरनल ऑडिट अगर आपने किया है वो देख लेते हैं, एमआरएम वगैरह आपकी थोड़ी सी ये देख लेते हैं। इसकी बेसिस पर <clears throat> ये एक रिपोर्ट बना के जाते हैं, एक रिपोर्ट ये बना के जाते हैं और उस रिपोर्ट के इस रिपोर्ट में कोई नॉन कन्फर्मिटी नहीं होती, ठीक है। इस रिपोर्ट में आपको सिर्फ एरिया फॉर इंप्रूवमेंट या अपॉर्चुनिटी फॉर इंप्रूवमेंट ये बता के जाते हैं कि ये काम आपको अभी और करना है, ठीक। और आपको एक समय दे के जाते हैं, कहते हैं इतने टाइम में आप इस चीज़ को तैयार कर ले, और जब आप कहते हैं कि ओके हम कर लेंगे, उतने समय के बाद फिर ये वापस अपनी पूरी टीम को लेकर आते हैं और आपके ऑर्गेनाइजेशन में ये स्टेज टू का ऑडिट करते हैं। ये आपका मेन ऑडिट होता है, ठीक है। स्टेज टू का ऑडिट होगा, और जब स्टेज टू का ऑडिट होगा तो उसमें सबसे पहली चीज ये देखी जाएगी कि जो इन्होंने एएफआई आपको कही थी, एरिया फॉर इंप्रूवमेंट आपको बताए थे, क्या आपने उन पे काम किया। एरिया फॉर इंप्रूवमेंट या अपॉर्चुनिटी फॉर इंप्रूवमेंट जो इन्होंने आपको बताई थी उनको आपने सॉर्ट आउट कर लिया या नहीं किया। अगर नहीं किया तो एनसी बनती है, ठीक, कर लिया तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो ये इस चीज को सेकंड स्टेज के ऑडिट में, स्टेज टू के ऑडिट में आपके आके देखते हैं। और अब ये पूरा जो प्रोसेस है, पूरा जो ऑर्गेनाइजेशन है या ऑल प्रोसेस कह लो या जो आपकी पूरी ऑर्गेनाइजेशन है, उसका हर चीज को ये ऑडिट करते हैं, जिनकी अभी हमने बात करी थी, अकाउंट को छोड़ के सारे डिपार्टमेंट का ये ऑडिट करते हैं। स्टेज वन के ऑडिट में नॉर्मल चीजों को देखते हैं, ऊपरी ऊपरी तौर पे देख के जाते हैं, बहुत डिटेल्ड ऑडिट नहीं करते। ये ऑडिट जब होगा तो लीड ऑडिटर विथ टीम आएगा, ठीक है, पूरी टीम के साथ लीड ऑडिटर आता है, ठीक है। और बहुत बढ़िया ऑडिट होता है, ये कोई ISO 9001 जैसा ऑडिट नहीं होता, IATF का ऑडिट है, बहुत इसका एक लेवल होता है, बहुत शानदार तरीके से होता है, इसलिए इसकी तैयारी बहुत बढ़िया से होनी चाहिए। और फिर मैं वही कहूँगा, इसकी तैयारी अगर आप करवाना चाहते हैं, हम इसकी तैयारी कराते हैं, बहुत बढ़िया तैयारी करवाते हैं, करके आपको देंगे। इसके बाद जो है ऑडिट की बात करते हैं, टाइप ऑफ ऑडिट जिसको हम कह रहे थे, कितने टाइप का यहाँ ऑडिट होता है। तो देखिए, पहले होता है आपका जब फर्स्ट टाइम आप IATF के लिए जा रहे हैं तो आपका certification का ऑडिट होगा, certification का ऑडिट होगा। certification के ऑडिट में स्टेज टू के बाद हो सकता है आपको कुछ नॉन कन्फर्मिटीज मिले, ठीक। मोस्ट ऑफ द केसेस में नॉन कन्फर्मिटी आती है IATF में, ये बहुत कम चांसेस है कि आपको कोई नॉन कन्फर्मिटी फर्स्ट टाइम में ना आए, है ना, ऐसा जनरली होता नहीं है, ठीक। तो अगर नॉन कन्फर्मिटी आती है, आप इस नॉन कन्फर्मिटी को क्लोज करते हैं। इस नॉन कन्फर्मिटी को क्लोज करने के लिए भी आपको IATF की साइट पर जाकर उनके पोर्टल पर जाकर क्लोज करना होती है, ऐसे ही आप लिख के दे नहीं सकते। फिर जब ये एनसी क्लोज हो जाती है तो आपको सर्टिफिकेट मिल जाता है 90 डेज के बाद, है ना, ठीक है। तो 90 डेज के बाद आपको सर्टिफिकेट मिल जाता है, ये आपका सर्टिफिकेट आ गया, ठीक। अगले साल मतलब 11 महीने के बाद, इलेवेंथ मंथ लेटर, ठीक है, आपको जो अगला आपका ऑडिट होगा वो सर्विलेंस का ऑडिट होता है। याद रखिए ये जो सर्टिफिकेट है आपका, ठीक, 90 डेज के बाद आपको सर्टिफिकेट जो मिलता है ये आपका तीन साल के लिए वैलिड होता है, वैलिड फॉर थ्री इयर्स, तीन साल के लिए वैलिड होता है। लेकिन हर साल आपका रिसर्टिफिकेशन का ऑडिट होता है, सॉरी सर्विलेंस का ऑडिट होता है। तो आपका सर्विलेंस का ऑडिट होगा हर ग्यारह महीने के बाद, और जब आपका तीन साल कंप्लीट हो गए उसके बाद आपका रीसर्टिफिकेशन का ऑडिट होता है। तो यह रीसर्टिफिकेशन का थर्ड ऑडिट जो आपका होगा वो रीसर्टिफिकेशन का ऑडिट होता है। तो पहला certification का ऑडिट, certification हो गया, फिर हर ग्यारह महीने बाद तीन साल तक आपका सर्विलेंस का ऑडिट होगा, ठीक, सर्विलेंस का ऑडिट होगा, और इसके बाद आपका रीसर्टिफिकेशन का ऑडिट होगा आफ्टर थ्री इयर्स। जब आपका ये इसकी वैलिडिटी खत्म होने आती है तब आपका रीसर्टिफिकेशन का ऑडिट होता है। तो ये सारी चीजें हैं जो आपको तैयार करना होती है, preparation करना होती है फॉर iatf audit. यदि आप अपनी ऑर्गेनाइजेशन को iatf सर्टिफाइड कराना चाहते हैं तो आपको ये तैयारियां करनी होती हैं। तो ये चीजें हैं जो आपको करना होंगी। आप हमसे करवाना चाहें हमसे करवाएं, खुद से करना चाहते हैं खुद से करवाएं, हम आपको बढ़िया सर्विसेज देते हैं, इसमें कोई डाउट नहीं, आप हमारे क्लाइंट से पूछ भी सकते हैं। तो ये है आपके लिए आज का हमारा वीडियो। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, और नीचे थैंक्स का बटन है, थैंक्स का ऑप्शन है, आप अगर हमें कुछ फाइनेंशियल सपोर्ट करना चाहते हैं वो भी कर सकते हैं। अगले वीडियो में दोबारा मुलाकात होगी, तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच।